ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है Lead Poisoning. क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की ज़रूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं ऑक्यूपेशनल हेल्थ का हमारा अगला topic, that is lead poisoning. ठीक, सबसे पहली चीज़ कि भाई Lead Poisoning के दूसरे नाम भी होते हैं कहीं, जैसे कि plumbism, saturnism और painterscolic. ये saturnism कहाँ से आया है? क्योंकि इसके क्लिनिकल फीचर में हमारे को गाउट मिलता है, that is सैटर्निन गाउट, ये यहाँ पे आपको मिल जाएगा। और उसके अलावा हमको lead colic, that is painter's colic, constipation भी मिलता है, इसीलिए इसका अगला नाम painterscolic भी होता है। तो और क्या कहते हैं? Plumbism भी कहते हैं, saturnism भी कहते हैं और painterscolic भी कहते हैं। याद रखिएगा कि ये ना most common heavy metal poisoning in the world होता है इंडस्ट्रियल वर्कर्स में। तो अगर आपको सवाल आए कि इंडस्ट्रियल वर्कर्स में most common heavy metal poisoning कौन से मेटल से होती है, तो आप बोल दोगे भैया लेड से। ओके, अब लेड करता क्या है? Lead Poisoning हो गई, लेड आपके शरीर में आ गया, खून में भी मिल रहा है, करेगा क्या? ये दो चीज़ को इनहिबिट करता है लेड, एक तो अमाइनो लेवुलिनिक एसिड डिहाइड्रेटेज और दूसरा होता है फेरोचेलेटेज। ये दोनों कहाँ काम करते हैं? तो यहाँ आपको दिखेगा कि भैया अमाइनो लेवुलिनिक एसिड जो होता है ये पोर्फोबिलिनोजिन में कन्वर्ट करने के लिए आपको यूज़ करेगा, अमाइनो लेवुलिनिक डिहाइड्रोजिनेज यहाँ पे यूज़ होगा। लेकिन पंगा क्या होगा कि इसने इसको करने ही नहीं दिया, तो यहाँ पे लेड आके इसको इनहिबिट कर देगा, इनहिबिट कर देगा तो खूब सारा आपको अमाइनो लेवुलिनिक एसिड आपको मिलने लगेगा। ये हम डायग्नोसिस में पढ़ेंगे। उसके अलावा फेरोचेलेटेज भी होता है, वो भी आपको नहीं करने देगा, जो, जो कि यहाँ पे आपको कॉर्पोफाइनोजिन है, उसके बाद आपको नीचे जाओगे तो इधर पे आपको फेरोचेलेटेज जो है कन्वर्ट करता है हीम में, लेकिन क्योंकि लेड है, लेड इसको इनहिबिट कर देगा, इनहिबिट कर देगा तो कन्वर्ट हो ही नहीं पाएगा। तो ये दो नाम बहुत अच्छे से याद रखना, अमाइनो लेवुलिनिक एसिड डिहाइड्रोजनेज और फेरोचेलेटेज। एक और कंफ्यूजन होता है, that is कि भैया ऑप्शन एमसीक्यू में आ जाता है आपको डिहाइड्रेटेज की जगह आपको आ जाता है सिंथेटेज। अब क्या करोगे, कैसे याद करोगे? तो ठीक है, वो तो हमको पता है कि भाई डिहाइड्रेटेज होगा तभी तो इसको कन्वर्ट करेगा, लेकिन याद करने के लिए सीधी सी बात है, लेड एल ई ए डी, तो आपको यहाँ पे एल ए डी दिख रहा है, एल ए डी या फिर डी हाइड्रोजिटे, डी हाइड्रेटेज, डीहाइड्रेटेज लेड का डी, ऐसे भी याद कर सकते हो। ठीक है, ओके, तो हमने क्या क्या पढ़ लिया? हमने देख लिया कि भैया इसको plumbism, saturnism और painterscolic कहते हैं। Most common heavy metal poisoning industrial workers में होती है। ये दो चीज़ को इनहिबिट करता है, अमाइनो लेवुलिनिक एसिड डिहाइड्रेटेज और फेरोचेलेटेज। कैसे काम करता है ये भी हमने देख लिया। उसके बाद मोस्ट कॉमन सोर्सेज क्या होते हैं? Lead poisoning हो रही है तो लेड के सोर्सेज क्या क्या हैं? तो गैसोलीन या पेट्रोल होगा मोस्ट कॉमन। आपको पता ही है कि गैसोलीन इनहेलेशन जो होता है वो ग्रेटेस्ट सोर्स है लेड का इस समय। इसलिए आप किसी भी पेट्रोल पंप पे जाओगे ना, अब वहाँ पे लिखा रहता है अनलेडेड पेट्रोल, ठीक। उसके अलावा लेड पाइप्स होते थे जो वाटर सप्लाई में यूज़ करते हैं। इनफैक्ट लेड पेंट्स को भी इस्तेमाल किया जाता था टॉयज़ और विंडोज़ में, यहाँ से भी हमको Lead Poisoning हो सकती थी। ये भी सोर्स थे लेड के। अब भैया इंडस्ट्रीज़ कौन-कौन सी होती हैं जहाँ पे वर्कर्स जो होते हैं उनको Lead Poisoning हो सकती है? तो बैटरी मैन्युफैक्चरिंग या ग्लास मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज जो होती है वहाँ पे लेड से आपको एक्सपोजर हो सकता है। उसके अलावा प्रिंटिंग इंडस्ट्री है या रबड़ इंडस्ट्री है, यहाँ पे भी आपको लेड से एक्सपोजर हो सकता है। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो कि बैटरीज, ग्लास, प्रिंटिंग और रबर इंडस्ट्रीज, ये चार इंडस्ट्रीज में आपको Lead Poisoning मिल सकती है। अब आपको कुछ याद रखना है कि भैया टॉक्सिक लेड कंपाउंड्स कौन-कौन से होते हैं। टॉक्सिक लेड कंपाउंड्स में आपको पहले तो ये चार नाम याद रखने हैं, lead carbonate, lead arsenate, lead oxide, lead sulphide. अब इसमें से भी सबसे खतरनाक जो होता है ना वो होता है कार्बोनेट। कार्बोनेट सबसे खतरनाक होता है और सबसे कम खतरनाक जो होता है वो होता है सल्फाइड। याद कैसे करोगे? सी के बाद क्या आता है? डी। तो C is for carbonate, D is for dangerous, ठीक। ऐसे ही सल्फाइड लीस्ट टॉक्सिक होता है, ये कैसे याद करोगे? एस यू एल, तो सल्फाइड का एल जो होता है वो होता है लीस्ट टॉक्सिक। तो ऐसे भी आप याद कर सकते हो, ठीक। तो आपके पास कंपाउंड्स हैं lead carbonate, lead arsenide, lead oxide और लेड सल्फाइड, जिसमें कि लेड कार्बोनेट मोस्ट डेंजरस होता है और लेड सल्फाइड जो होता है वो लीस्ट टॉक्सिक होता है। तो हमने देख लिया कि क्या कहते हैं, सोर्सेज क्या है, इंडस्ट्रीज क्या है, टॉक्सिक लेड कंपाउंड्स कौन-कौन से हैं। फिर आता है मोड ऑफ एब्जॉर्प्शन कौन-कौन सा है। तो मोड ऑफ एब्जॉर्प्शन में आप देखोगे कि तीन तरह से एब्जॉर्ब हो सकता है। पहला तो होता है इनहेलेशन, इंजेशन और स्किन के थ्रू भी आ सकता है। इनहेलेशन, लेड का इनहेलेशन मोस्ट कॉमन मोड है जिससे लेड हमारे शरीर के अंदर जाता है। अब ये इनहेलेशन डस्ट के फॉर्म में भी हो सकता है, फ्यूम्स के फॉर्म में भी हो सकता है। उसके अलावा इंजेशन क्या होता है? इंजेशन के लिए गलती से हमारा फूड या ड्रिंक्स जो होते हैं वो कंटेमिनेट हो जाते हैं लेड से और उसको हम गलती से खा लेते हैं या पी लेते हैं, उस तरह से एब्जॉर्प्शन हमारे शरीर में हो सकता है। उसके अलावा थ्रू स्किन भी हो सकता है कि आपके शरीर पे गिर जाए। ज़्यादातर टेट्रा इथाइल लेड जो होता है उसमें देखा जाता है थ्रू स्किन हमको एक्सपोजर होता है। तो हमारे शरीर में कैसे कैसे जा सकता है? हम सांस के थ्रू जा सकता है, खाने के थ्रू जा सकता है और स्किन में गिर जाए तो जा सकता है। और उसमें भी मोस्ट कॉमन कौन सा है? मोस्ट कॉमन है सांस के थ्रू जाना, यानी इनहेलेशन के थ्रू। अब आते हैं इसके क्लिनिकल फीचर्स या क्लिनिकल पिक्चर। पहले तो याद कर लो भैया, जो सी एन एस इफेक्ट्स होते हैं ना, वो आपके ऑर्गेनिक लेड कंपाउंड से, बाकी अब सारे जो होते हैं वो इनऑर्गेनिक लेड कंपाउंड से। इस पे आपको सवाल आ सकता है कि जो सी एन एस होता है वो ऑर्गेनिक वाले से होता है और दूसरे जो होते हैं वो इनऑर्गेनिक वाले से होते हैं। ये तो आप कर लो। उसके अलावा ना ये भी आप याद कर लेना, एक एमसीक्यू मिला था कि ये जो लेड होता है ये फीमेल्स में स्टेरिलिटी भी कॉज करता है, तो ये भी एक एमसीक्यू आपको पता होना चाहिए। उसके बाद आते हैं कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स, जो कि एक तो हो गया आपको Leadpoisoning में एनीमिया मिलता है। एनीमिया में भी कौन सा, माइक्रोसिटिक हाइपोक्रोमिक एनीमिया मिलता है। बटोनियन लाइन मिलती है, ये आपने फॉरेंसिक में भी पढ़ा होगा कि ब्लू कलर की लाइंस मिलती हैं हमको गम्स में, तो ये हो गई आपकी बटोनियन लाइंस। उसके अलावा ना लेड कोलिक या painterscolic जिसको कहते हैं, यानी कि कॉन्स्टिपेशन भी मिलता है हमको Leadpoisoning में। उसके अलावा लेड पाल्सी जिसमें कि पेरिफेरल न्यूरोपैथी हो जाती है, जिसमें कि रिस्ट ड्रॉप या फुट ड्रॉप देखने को मिलता है हमको। इसके अलावा लेड एंसेफेलोपैथी होती है, फेशियल पेलार भी मिलता है। फेशियल पेलार में याद रखना अर्लीस्ट और मोस्ट कंसिस्टेंट साइन होता है, यानी कि सबसे पहले मिलेगा फेशियल पेलार और सबसे ज़्यादा यही मिलेगा कि ज़्यादातर केसेस में आपको फेशियल पेलार तो Leadpoisoning में मिलेगा ही मिलेगा। उसके अलावा गाउट भी मिलता है, उसमें भी सैटनिन गाउट आपको इसमें मिलता है। याद कैसे करेंगे, बहुत ही सिंपल है। A B C D E F G, A B C D E F G. तो A for sorry A for anaemia, B for Burtonian line, C for colic, colic कौन सा, painter's colic, D for drop, drop कौन सा, रिस्ट ड्रॉप या foot drop, encephalopathy, F for facial pallor and G for gout. Simple, as easy as it can be. A B C D E F G, समझ गए? तो ऐसे आप याद कर सकते हो इसके क्लिनिकल फीचर्स को। बिल्कुल मत भूलना, Leadpoisoning में A B C D E F G, anaemia, Burtonian line, colic, drop, encephalopathy, facial pallor, gout. ठीक। उसके अलावा एक और चीज इसमें याद रखना, इसमें ना थ्रेशोल्ड फिनोमेना देखने मिलता है। थ्रेशोल्ड फिनोमेना, थ्रेशोल्ड मतलब एक स्पेसिफिक थ्रेशोल्ड है ब्लड लेवल में लेड का, जिसके बाद ही आपको साइन एंड सिम्टम्स मिलते हैं, और वो कितना है, वो है मोर देन 70 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर। जब मोर देन 70 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर ब्लड में इसका लेवल हो जाता है, उसके बाद ही आपको साइन एंड सिम्टम्स दिखना शुरू होते हैं। समझ गए? तो ये हो गया आपका क्लिनिकल पिक्चर या क्लिनिकल फीचर्स क्या-क्या होते हैं।
उसके बाद आता है डायग्नोसिस कैसे करोगे भाई साहब। तो डायग्नोसिस के लिए याद है शुरुआत में हमने थोड़ी सी बकर बिछाई थी, वो इसीलिए बिछाई थी, यहाँ पे बिछाई थी कि अमाइनो लेवुलिनिक एसिड डिहाइड्रेटेज को इनहिबिट कर दिया, तो क्या हो गया कि ये अमाइनो लेवुलिनिक एसिड जो है वो आगे कन्वर्ट नहीं हो पाया, तो ये खूब सारा खूब सारा आपको मिलने लगेगा। उसके अलावा हमने बोलता ना कॉप्रोपोरफायरिनोजन को नहीं कन्वर्ट होने देता, हीम में नहीं जाने देता, तो ये भी हमको मिलने लगेगा। यही चीज़ अब हमको देखने मिलेगी डायग्नोसिस में। डायग्नोसिस में आपको यूरिन कॉप्रोपोरफायरिन आपको मिलेगा बहुत सारा। कितना मिलेगा आपको? अगर 150 माइक्रोग्राम पर लीटर से ज़्यादा मिलने लगे, मतलब आप समझ जाओ कि भैया एक्सपोजर हुआ है लेड का। इसीलिए इसको ना एज अ स्क्रीनिंग टेस्ट बहुत इस्तेमाल किया जाता है। ये आपको एक एमसीक्यू आता है कि स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए किसको इस्तेमाल करते हैं हम, तो स्क्रीनिंग टेस्ट के लिए CPU that is urine coproporphyrin को इस्तेमाल करते हैं। कितना लेवल के ज़्यादा मिलेगा तब आप कहोगे कि भैया लेड का एक्सपोजर हुआ था, 150 माइक्रोग्राम पर लीटर से ज़्यादा मिलेगा तब। उसके बाद आता है यूरिन में ही अमाइनो लेवुलिनिक एसिड भी, याद है वहाँ पे अमाइनो लेवुलिनिक एसिड को कन्वर्ट नहीं होने दे रहा था, तो अमाइनो लेवुलिनिक एसिड भी आपको बहुत ज़्यादा मिलने लगे। कितना? 5 मिलीग्राम पर लीटर से ज़्यादा अगर मिलता है तो आप कहोगे कि हाँ लेड का एब्जॉर्प्शन हुआ है। तो ए फॉर अमाइनो लेवुलिनिक एसिड और ए फॉर एब्जॉर्प्शन, याद रखना, A for absorption, A for amino levulinic acid. और यहाँ पे अगर याद करो तो सी फॉर कोप्रोपोरफायरिन, और ये सी से ही आपको ई बन जाता है, तो ई फॉर एक्सपोजर, समझ गए। और यहाँ पे ए फॉर अमाइनोलेवुलिनिक एसिड और ए फॉर एब्जॉर्प्शन, समझ गए। तो ऐसे भी याद कर सकते हो। उसके बाद भाई लेड इन यूरिन अगर मिलने लगे कितना, करीब 0.8 मिलीग्राम पर लीटर, तो समझ जाना कि एक्सपोजर भी हुआ है और एब्जॉर्प्शन भी हो चुका है। समझ में आया? सिर्फ एक्सपोजर के लिए पूछें तो कोप्रोपोरफायरिन, सिर्फ एब्जॉर्प्शन के लिए पूछें तो अमाइनोलेवुलिनिक एसिड, और एक्सपोजर और एब्जॉर्प्शन दोनों को इंडिकेट कौन करता है? अगर यूरिन में लेड मिलने लगे। और अगर ब्लड में लेड मिलने लगे तो क्या होगा? अगर आपको ब्लड में लेड मिलने लगे मतलब कि साइन एंड सिम्टम्स आ जाएंगे। कब आएंगे साइन एंड सिम्टम? याद है हमने पिछले स्लाइड में पढ़ा था, थ्रेशोल्ड फिनोमेना शो करता है, यानी कि 70 माइक्रोग्राम पर 100 एम एल है, ये भी याद रखना। यहाँ पे, यहाँ पे लीटर था, यहाँ लीटर था, यहाँ लीटर था, यहाँ पे पर 100 एम एल है।
समझ गए? अब इसमें भी याद करने के लिए भैया ये सेवेंटी कैसे, क्योंकि बहुत एमसीक्यू आते हैं इस पर, तो ये सत्तर कैसे करेंगे आप याद? तो ये हो गया आपका एल, एल को अगर आप उल्टा कर दो तो हो जाएगा सेवन, तो हो जाएगा सत्तर माइक्रोग्राम पर हंड्रेड एम एल। याद रहेगा? फिर से बताता हूँ, लेड का एल, एल को उल्टा कर दो तो सेवन, तो सत्तर माइक्रोग्राम पर हंड्रेड एम एल जब आ जाए तो उसको थ्रेशोल्ड फिनोमेना के तहत आता है, तो क्लिनिकल साइन एंड सिम्टम्स आपको दिखने लगेंगे। उसके अलावा ना एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आपको दिखने मिलती है, that is basophilic stippling. Stippling का मतलब क्या होता है? स्टिपलिंग का मतलब छोटे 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 डॉट्स मिलना। तो बेसोफिलिक डॉट्स आपको आरबीसीज में मिलने लगेंगे, that is basophilic stippling या फिर पंक्टेड बेसोफिलिया आपको मिलने लगेगा, तो समझ जाओ Leadpoisoning है। ये बेसोफिलिक स्टिपलिंग दिखती कैसी है, ये देखो, दिख रहे हैं आपको छोटे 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 डॉट्स, छोटे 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 डॉट्स आपको दिख रहे हैं, ये इसी को स्टिपलिंग कहते हैं। स्टिपलिंग का मतलब होता है छोटे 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 डॉट्स। तो बेसोफिलिक स्टिपलिंग आपको आरबीसीज में मिलने लगती है Leadpoisoning में, समझ गए? तो डायग्नोसिस के लिए आपको ये पांच नाम तो याद रखने हैं। यूरिन में क्या क्या, कोप्रोपोरफायरिन और अमाइनोलेवुलिनिक एसिड और लेड। कोप्रोपोरफायरिन बताएगा कि भैया एक्सपोजर हुआ है, अमाइनोलेवुलिनिक एसिड बताएगा कि एब्जॉर्प्शन हुआ है, यूरिन लेड बताएगा आपको कि भैया एक्सपोजर भी हो चुका है प्लस एब्जॉर्प्शन भी हो चुका है। लेड अगर ब्लड में मिलने लगे, लेड कितना, तो ये आप सेवेंटी, सेवेंटी से आप क्या याद होगा कि भैया साइन एंड सिम्टम भी मिलने लगेंगे और बेसोफिलिक स्टिपलिंग आपको देखने को मिलेगी किसमें, Leadpoisoning में, समझ गए? इसके बाद आता है कि भाई ट्रीटमेंट के नाम पे क्या दोगे, तो ट्रीटमेंट में आपके पास बहुत सारे हैं। सक्सीमर दे सकते हो जो कि ओरल चिलेटिंग एजेंट होता है, उसके अलावा डाइमर कैप्रोल दे सकते हो, पेरेंटल चिलेटिंग एजेंट होता है, ई डी टी ए भी इसमें फ़ायदेमंद देखा गया है और इनफैक्ट एम सी क्यू एक आया था, डी पेनिसिलामीन भी आप Leadpoisoning में दे सकते हो। तो समझ गए? तो आपको Leadpoisoning में क्या क्या देना है, तो डी से डी पेनिसिलामीन दे सकते हो आप, ई से ई डी टी ए दे सकते हो, एक और डी से आप क्या दे सकते हो, एक और डी से आप दे सकते हो डाइमर कैप्रोल। और ये जो अच्छा सा दिख रहा है ना, अगर आप देखो तो इसी ऐसे ही हम एस भी बनाते हैं, तो एस फॉर सक्सीमर ऐसे ही होता है, आप इसको ऐसा भी बनाते हो तो सक्सीमर। तो ऐसे भी आप देख सकते हो कि ये हो गया आपका लेड। डी से क्या हो जाएगा डाइमर कैप्रोल, डी से हो जाएगा डी पेनिसिलामीन, ई से हो जाएगा ई डी टी ए, और ये जो एल है ये आपको एस के जैसा भी दिख रहा है तो सक्सीमर। ऐसे भी याद कर सकते हो आप Leadpoisoning के ट्रीटमेंट को। ओके, तो ये तो हमने देख लिया कि ट्रीटमेंट क्या होता है, डायग्नोसिस क्या होता है, clinical features, mode of absorption, toxic compounds कौन से हैं, इंडस्ट्रीज, सोर्स और क्या क्या इसको कहते हैं। अगर मैं बात करूं सवाल की ना, तो Leadpoisoning स्टार क्वेश्चंस में से एक है। Leadpoisoning आता ही आता है, कहीं ना कहीं आपको आएगा, शॉर्ट नोट में तो आता ही आता है Leadpoisoning. काफ़ी फेमस क्वेश्चन है Leadpoisoning ऑक्यूपेशनल हेल्थ में। वाइवा की बात करूं अगर मैं, तो वाइवा में एक तो आपसे पूछ लिया जाता है कि भाई सोर्स की सोर्स क्या-क्या हैं Leadpoisoning के, तो आपको पेट्रोल तो पता होना चाहिए, गैसोलीन क्योंकि ये मोस्ट कॉमन है। उसके अलावा अगर आप बता पाओ लेड पाइप्स और लेड पेंट्स तो बहुत अच्छी बात है। उसके बाद ना कई बार आपको एक और चीज़ याद रखना, plumbism इस ऐसे आ जाता है शॉर्ट नोट ऑन plumbism, तो पता होना चाहिए कि भैया plumbism ही इसी का नाम है। या painterscolic के नाम पे भी आपको शॉर्ट नोट आ सकता है, तो पता होना चाहिए Leadpoisoning ही है। फिर वाइवा में आपको ये भी पूछा जाता है कौन-कौन सी इंडस्ट्रीज में मिलता है। वाइवा में आपसे पूछा जाता है मोस्ट डेंजरस कौन सा है और लीस्ट टॉक्सिक कौन सा है। वाइवा के लिए सबसे इंपॉर्टेंट है भाई साहब कि इसके क्लिनिकल फीचर्स पता होना चाहिए A B C D E F G. और वाइवा में आपसे ये भी पूछा जाता है मोस्ट कॉमन मोड कौन सी है, तो हालांकि आप पहले भी बोल सकते हो कि गैसोलीन का इनहेलेशन, तो आपको पता ही होगा कि भैया डस्ट ऑफ या फ्यूम्स ऑफ लेड। वाइवा के लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज़ पूछी जाती है कि भाई बेसोफिलिक स्टिपलिंग एग्जामिनर सुनना चाहता है, क्योंकि पता है कि एग्जामिनर आपका PSM में वाइवा ले रहा है, तो उसको पता है कि आप पैथो में पास होके आए हो, तो बेसोफिलिक स्टिपलिंग आपको याद होगा। ठीक, ट्रीटमेंट में एटलीस्ट नाम अगर आप बता दो तो बहुत अच्छी बात है। ये तो हो गया भाई, आपने क्वेश्चंस बता दिए, वाइवा के लिए बता दिया। अब अगर हम बात करें पीजी एंट्रेंस एग्जाम की, तो बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है एमसीक्यूज के लिए। तो जितने भी अंडरलाइन पार्ट हैं हमारे नोट्स और स्लाइड्स में, वो सभी वेरियस पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एक एमसीक्यू आपको ये पूछा गया है कि भाई, अ, इंडस्ट्रियल वर्कर्स में most common heavy metal poisoning कौन सी होती है, तो लेड। एक एमसीक्यू आपको ये भी पूछा गया है, पैथो माइक्रो में भी पूछा, पैथो में भी ये पूछा जाता है, और यहाँ भी कि भाई किसको इनहिबिट करता है, तो अमाइनो लेवुलिनिक एसिड डिहाइड्रेटेज और फेरोचिलेटेज को। मोस्ट कॉमन सोर्स आपसे पूछा गया है लेड का, तो गैसोलीन का इनहेलेशन। इंडस्ट्री पे भी एक एमसीक्यू पूछा गया है, तो बैटरी मैन्युफैक्चरिंग में मोस्ट डेंजरस पे भी एमसीक्यू आया है और लीस्ट टॉक्सिक पे भी आपको एक एमसीक्यू आया हुआ है। उसके बाद मोड ऑफ एब्जॉर्प्शन में भी आपसे एक एमसीक्यू आया हुआ है कि मोस्ट कॉमन कौन सा होता है, इनहेलेशन। फुट ड्रॉप या रिस्ट ड्रॉप पे भी आपको एमसीक्यू आया हुआ है कि भाई ये Leadpoisoning में मिलता है कि नहीं, हाँ मिलता है। स्टेरिलिटी इन फीमेल्स, ये हमको याद नहीं रहता है लेकिन ये कराता है, तो इस पे भी एमसीक्यू आया हुआ है। थ्रेशोल्ड फिनोमेना पे भी एमसीक्यू आया है और कितने पे शो करता है इस पे भी एमसीक्यू आया है, तो 70 माइक्रोग्राम पर डेसीलीटर। उसके बाद आता है आपका कि भैया डायग्नोसिस, डायग्नोसिस में आपसे पूछा गया है एमसीक्यू कि भाई यूरिन कोप्रोफायरिन कितना, सब पे आया है, देखो कि कितना ये भी आया है और क्या इंडिकेट करता है ये भी आया है। उसके अलावा अमाइनो लेवुलिनिक एसिड पे भी एमसीक्यू आया है कि कितने पे वो इंडिकेट करेगा एब्जॉर्प्शन हुआ है। लेड इन यूरिन पे भी एमसीक्यू आया हुआ है और ये भी कि भैया एक्सपोजर में कितना करेगा। लेड इन ब्लड पे भी एमसीक्यू आया हुआ है, कितने पे करेगा और साइन सिम्टम कितने हैं ये भी शो करेगा। बेसोफिलिक स्टिपलिंग, इस पे तो कई बार पैथो में सवाल आया हुआ है। और डी पेनिसिलिन इसके ट्रीटमेंट में देते हैं, इस पे भी आपको सवाल आया हुआ है। ठीक, तो इतनी चीज़ें हैं जो आपको याद होनी चाहिए कि भाई Leadpoisoning में हमको क्या-क्या पता होना चाहिए, ये सारी चीज़ें तो एटलीस्ट आपको पता ही होनी चाहिए। Thank you.